हलो गाईज और वेलकम टू मैथमेटिक्स एंड अप्लाइड लिंग्विस्टिक टूटोरियल्स और गाईज यह हमारा लेक्चर नमबर फिफ्थ है और जो हमारा टॉपिक है गाईज वो है नमबर सिस्टम ठीक है और इससे पहले हमारे चार पार्ट और लेडी हो चुके हैं ठीक है तो जो लोग डिरेक्टली यह पार्ट नमबर फिफ्थ जो है इसको देख रहे हैं तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि यार पहले पार्ट नमबर वन टू थ्री फोर जरूर देख लो ठीक है उससे क्या है आपको समझने में थोड़ी आसानी हो जाएगी जो फ्लो चल इसके वीजिबिलिटी पढ़ रहे थे उसके रूल पढ़ रहे थे ठीक है और हम नाइन का दूल जो है पढ़ चुके थे ठीक है तो देखो नाइन तो नाइन का दूल क्या बोलता है गाईस की मतलब मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही कि जो भी नमबर से हैं उनको आप देख लीजिए और जब आप इनको एड करोगे ठीक है जैसे कि आपका नमबर है 121 ठीक है या फिर 111 या फिर कोई भी हो ठीक है तो आप इसको इसमें ठीक है इन सब को अप इन सारी डिजिट्स को आप जो है इंडिविजिवली एड कर लीजिए और उसके बाद जो सम आए इसके अंदर आप नामर है वो नामर का डिविजिवल होगा अगर नहीं होगा और जो रिमेंडर आएगा वो सेम होगा ठीक है यह मैं आपको अलडी पढ़ा चुका हूँ पूरी डिटेल में परने के लिए आप पार्ट नमर फॉर पे जा सकते हैं ठीक है अब देखिए इस के बाद आता है ग seinen 99 ठीक है डिक कन नाइन्टी नैन का रूल कैसे काम करता है तो गाइस देखो 99 का रूल जो है वह ऐसे काम करता है जैसे कि कोई नमबर है psychiatrist ठीक है अब देखो हम को यह चेक करना है कि यह नमबर जो है यह 99 से डिविजिबल है या नहीं है तो देखो जब नंबर 9 से हम चेक करते थे तो हम सिंगल डिजिट्स को एड़ करते थे ठीक है अब यहां पर 99 हो गया है ठीक है तो अब हम क्या डबल डिजिट्स को एड़ करेंगे जैसे कि 12 और 34 है तो इसमें हम 34 फॉर प्लस करेंगे ठीक है और कई यहां को हमेशान याद रखना है जो आप पियर्स बनाओगे ना वह पियर्स आप पीछे की साइड से बनाओगे यानिकि राइफ रैट हैंड साइड से वह पेश बनाओगे ठीक है क्यों क्यों कि अगर यह जो नंबर है इसमें जो करने पर अलग आएगा और लेफ्टेंट साथ से आप इसको कैलकुलेट करोगे तो अलग आएगा वो मैं आपको भी एक एग्जेम्पल दिखा दूगा ठीक है तो देखो फॉर्टीशी बचेगा ठीक है फॉर्टीशी रिमेंडर होगा ठीक है तो जब आप इस नंबर को भी नैंटीञ से ड्राइड करोगे तो आपका जो रिमेंडर होगा वो फॉर्टीशी ही होगा इसको वे बाद चेक भी कर लेते हैं अपने सैटिसफेक्शन के लिए देदेखो कि अभी हम इसको 99 से डवाइड करते हैं यहां पे वन बार जाएगा अब बचेगा 20 है फोर ठीक है अब फोर यहां से लोगे ओक्वे गई तो यहां पे टू बार जाएगा ओन 98 ठीक है अब यहाँ पर remainder क्या बचेगा 46 अब आप देख लीजिए यहाँ का remainder और यहाँ का remainder दोनों सेम आए हैं न गाइस यह क्यों आए हैं क्योंकि इसके उपर यह rule काम करता है ठीक है और उन पेयर्स को फिर आपस में एड कर देना है एड करने के बाद जो आपका सम आएगा गाईस ठीक है उस सम को अब आपको 99 से डिवाइड करके देखना है अगर वह 99 का एक multiple है तो उसमें उसका डिवाइड चला जाएगा ठीक है अब देखो इसको एड कैसे करना है इसमें दो तरीके वह सकते हैं या तो यह डिजिट जो है इसमें even동बर होंगे जैसे की वन टू थ्री फॉर ठीक है अब वं टू थ्री फॉर तो यह फ़र बनागे तो दो पियर बन जाएंगे ठीक है कई बार ऐसा भी हो सकता है व है जो यह last वाली जो digit है ठीक है यह एक extra बच जाएगी ठीक है और अगर आप इस side से pair बनाओगे तो यह 5 बच जाएगा है ना तो आपका answer क्या है फिर इसमें अलग अलग आएगा तो इसको हम जो यह problem है इसको remove करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ आपको हमेशा right hand side से ही pair बनाने है ठीक है आप यहां से pair बनाओगे 45 23 इनको add करोगे और उसमें one भी add करोगे ठीक है 45 प्लस 23 प्लस one जो भी इसका sum आएगा उसको आप 99 से डिवैड करके देखोगे ठीक है अगर वो divisible होता है तो well and good नहीं होता है त remainder यहां पर भी बचेगा ठीक है वो इसका actual remainder होगा ठीक है अब देखो अब आपका एक और आता है case 999 और इससे चेक करना हो तो कैसे चेक करोगे ठीक है तो guys same rule है बस यहां पर जैसे जैसे 9 बढ़ते जाएंगे ऐसे इनके भी number बढ़ते जाएंगे यहां पर हम एक date को add कर र 4 5 6 ठीक है तो हमें आपके का करेंगे तीन तीन का group बनाएंगे फिर उसको आपस में हम add करेंगे और फिर उस group को add करने के बाद उसको 99 से divide करके देखेंगे अगर वो divide जाता है तो बहुत अची बात है divide नहीं जाता है तो इसका मतलब क्या है कि वो जो number है actual number वो भी divisible नहीं होगा और जो remainder बचेगा वही actual remainder होगा ठीक है आई होप यह आपको समझ में आ गया होगा इसको आप add करने के बाद जो sum आएगा उसको आप 999 से divide करोगे ठीक है और यहाँ पर अगर divisible होगा तो remainder बचेगा 0 ठीक है और अगर divisible नहीं होगा तो जो भी remainder बचेगा XYZ ठीक है व ठीक है और अगर आप यहाँ पर 9999 ऐसे कर दोगे तो वहाँ पर फिर वो 44 numbers का आप group ले लोगे ठीक है यह इस तरीके से होता है इसमें question कैसे बनते है guys इसमें question देखो ऐसा बनता है जैसे कि question आपको आ जाएगा कि यह है 1111 ऐसे यह 100 times तक है ठीक है यह 100 times जो है 111 repeat हो रहा है इस पूरे number को हमको 9999 से divide करना है तो तब आपको बताना है कि इसका remainder क्या बचेगा तो देखो यह question है यह कैसे solve होगा तो देखो अब आपको पता है कि 1111 100 times repeat हो रहा है ठीक है तो 111 ऐसे करके 11100 times repeat हो रहा है ठीक है तो आपको क्या करना है हम जब इसके divisibility check करते हैं तो क्या क बनाते हैं फिर उनको add करते हैं ठीक है तो देखो 100 times में 33 के कितने गुरुप बन सकते हैं maximum ठीक है तो आप देखोगे तो maximum गाईज इसके 33 गुरुप बन सकते हैं ठीक है क्यों 33 into 3 is equal to 99 यानि कि 99 तक इसके 33 गुरुप बन जाएंगे 33 के ठीक है उसके बाद एक नमबर एक आ जो है हमारे 33 गुरुप बन गए ठीक है इनका सम कितना होगा एक गुरुप का सम है 111 ठीक है दो गुरुप का सम कितना होगा into 2 और 33 गुरुप का सम क्या होगा into 33 ठीक है तो देखो 111 into 33 हो जाएगा अच्छा उसके बाद क्या करोगे उसके बाद एक नमबर अभी भी रह ग 9 तक ही था जो 100 जो नमर था वो तो भी दही गया है तो प्लस wonderful ठीक है 100 नमर क्या था वन ही था ठीक है तो वन तो क्या जाएगा हैं का सम जो भी इनका सम आए गाईज उसको हम जो है नाइन और नाइन से ड़ाइड करेंगे ठीक है अगर ड़ाइड गया तो बहुत अच्छी बात है अगर ड़ाइड नहीं गया तो जो डिमेंडर बचे गा वही डिमेंडर एक्चॉली बचे वही उसका अंसर होगा गाई ठीक है तो इस तरीके के आपके questions आते हैं और आप यह बहुत आसानी के साथ नहां पर आइधिक निकाल सकते हैं ठीक है जैसे कि अगर हम इस question को solve करना चाहें तो 1 1 1 into 33 आप करोगे तो यह आजाएगा 3 यह आजाएगा 3 33 into 1 33 36 3 3 33 into 1 तो यह आजाएगा 36 तो यह आपका आजाएगा ठीक है प्लिस आप 1 करोगे तो आपका 3 6 6 4 यह आपका जो है यह आजाएगा इसमें आप 999 का डिवाइड करके देखोगे तो जो भी आपका अंसर आएगा गाइस वह आपका अंसर होगा फाइंड़ ठीक है अच्छा अब देखो अब इसके बाद मैं आपको एक नया कंसेप्ट सखाता हूँ डिविजिबिलीटी के लिए ठीक है देखो गाईस जो हमारे जो डिमेंडर होते न वो होते हैं दो तरीके के ठीक है एक होता है पॉजिट्टिव डिमेंडर और गाइस एक होता है नेगेटिव डिमेंडर ये कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए तो यह आगे आपके काम आने वाला है थोड़ा सा ठीक है तो देखो पॉजिटिव डिमेंडर क्या होता है और नेगेटिव डिमेंडर क्या होता है पॉजिटिव डिमेंडर होता है तब जैसे कि मैं आपसे कहूं कि मैं 8 को डिवाइड कर रहा हूं 3 से अब आप मुझे इसका पॉजिटिव डिमेंडर निकाल के बताओं तो देखो पॉजिटिव डिमेंडर में क्या होता है यह वाला जो नंबर है ठीक है जो नियूमेटर है उसमें से अपन क्या करते है इसका जो multiple है जो इससे just पहले आता है ठीक है इसके multiple का होंगे 3 का multiple होगा 6, 9, 12, 15, 18 इस तरीके से तो देखो इसका जो multiple जो इससे just पहले आता है ठीक है अच्छा 6 प्लस 2 यह आपका हो गया 8 ठीक है अपन 3 ठीक है अच्छा जब हम 3 में 8 में 3 का डिवाइट देंगे तो 6 तक तो गाइस complete डिवाइट चला जाएगा फिर 2 बच जाएगा डिमेंडर ठीक है इसका मतलब यह है ठीक है तो अब 2 बच जाएगा डिमेंडर तो यह क्या होगा गाईस इसको बोलेंगे हम positive डिमेंडर ठीक है क्यों क्योंकि इसका sign positive है और यह sign positive क्यों है क्योंकि जब हमने इसको divide किया है तो हमने इसको ऐसे divide किया है कि जो हमने इसका multiple लिखाए न वो इससे just पहले वाला multiple इससे just पहले वाला multiple लिखाए ठीक है अब जब इससे हम just पहले वाला multiple लिखेंगे तो इस number पहुंचने क लिए हम कुछ ना कुछ add करेंगे जब add करेंगे तो वो क्या हो जाएगा positive remainder ठीक है अच्छा अब negative remainder क्या होता है तब देखो गया इस negative remainder है आप इस same question को लो 8 upon 3 ठीक है अब देखो अब हमें क्या करना है जब हम positive remainder लेते हैं तो इससे हम just पहले वाला multiple लेते हैं अब हम क्या करेंगे इससे just बाद वाला multiple लेगे ठीक है अब इसके just बाद वाला multiple क्या होगा 3 का 9 ठीक है तो यहाँ पर हमने लिखा 9 अब 9 से यहाँ तक पहुँचने के ल नेगेटिव का साइन है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा गाईज यह आपका हो जाएगा नेगेटिव रिमेंडर ठीक है यह आपका होता है पॉजिटिव रिमेंडर यह आपका होता है नेगेटिव रिमेंडर ठीक है गाईज अच्छा अब देखो अगर आपको अब का divide कर रहे हो उस नमबर को minus कर दो ठीक है तो two minus three तो क्या हैगा minus one ये क्या है आपका negative remainder ठीक है अच्छा अगर इससे आपको positive remainder निकाल ना है ठीक है तो three minus one एसे कर दो आप ठीक है जो आपका जो number है इसमें से आप इस नमबर को add कर दो वो ठीक है अब तेंदर के अंदर आप इस नेगेटिव डिमेंडर कोmor एक है और खोटेंगरं जाएगा पॉजिति दे मेंड़ को मैमपनेora, दोगे मेंडर को माइनश कर दोगे तो आपका नेगेटिव डिमेंडर आ आज जाएगा तो यह तो आपका concept हो गया positive remainder negative remainder का देखो अब हम अपने next concept कियाथ है divisibility के पर देखो अब हम जो अपना जो divisibility rule है वो देखते हैं 11 का 11 का होता है ठीक है तो 11 का गाईज यह rule होता है कि कोई वे नमबर है जैसे वन टू थ्री फोर फाइव ठीक है जैसे यह नंबर मालों जी अब हमें यह हैं कि यह नंबर 11 से डिविजिबल है यह नहीं है तो हम कैसे चेक करेंगे तो इसका गाईज बहुत सिंपल सा रूल है क्या करना है आपको राइट हैं साइज से स्टार्ट करना है ठीक है यह बात आ दिखो यहाँ से आपने add करना शुरूर किया alterate numbers को छोड़ के एक तो फिर 1 फिर फिर एक इसको लिखा यहाँ पर फिर जो number हो गए है उनको छोड़ दो जो number बचे है अब उनको add कर लो ठीक है तो 4 और 2 यह कितने हो गहाँ 6 ठीक है अच्छा तो अब आपको इसमें से इसको माइनस करना है ठीक है जो आपका पहले वाला जो सम आया है उसमें से आपको जो सेकंड वाला जो सम आया है इसको माइनस करना है ठीक है इसको आप ऐसे भी बूल सकते हो कि आपको जो नंबर से जो और नंबर से बैठे हुए है right hand side से उनको add करना है और जो even number पर बैठे हुए है उनको add करना है और उनको फिर odd number वालों में से even number वालों को minus कर देना है अब जो आपका difference आता है ठीक है देखो आपका difference आए 3 तो देखो या तो आपका difference आजा हो 0 ठीक है या फिर आपका जो difference हो वो 11 का multiple हो ठीक है या फिर वो आपका 11 का multiple हो तो तो यह जो number है यह आपका 11 से divisible होगा अगर ऐसा नहीं है तो वो आपका 11 से divisible जो है वो नहीं होगा ठीक है अच्छा तो यह तो होगए आपका divisibility फिर बात आती है diameter की reminder कैसे निकालेंगे ठीक है तो देखो अब यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर नंबर कैसा आया है positive तो तो गाईज अब तो यहीं रिमेंडर है ठीक है अगर positive नंबर आया है तो तो यहीं Jiangर है no problem ठीक है तो इसका मतलब यह है कि जो remainder है वो आपका कुछ आगे चला गया है ठीक है आगे चला गया है तो अपन जो है वो negative remainder है तो हम negative remainder में से positive remainder कैसे निकालते हैं तो 11-3 मतलब इसका 8 यहाँ कि फिर 8 आपका जो है positive remainder होगा फिर वहाँ पर आपको यह वाली थ्यारब निकालनी है और आपने जो negative remainder है उससे आपको positive remainder निकालना है कैसे निकालना है जो मैं आपको बताई चुका हूँ जो आपका divisor है उसमें से आप negative remainder को आप add कर दीजिए ठीक है इसलिए आप इसको बोलते लेकिन हम addition ही है ठीक है आपको देखने में तो अजीब लगया कि लिख रहा माइनस है पर add को कर रहा है यह तो इसका sign है basically हम इसको add ही कर रहे हैं लेकिन minus plus क्योंकि minus ही होता है तो इसलिए यह ultimately minus हो रहा है पर हम उनको बोलते addition है ठीक है बस यह scene है जिसका sign है minus का हम इसके according हाँ पर जाएंगे तो 11-3 यहाँ पर 8 आपका remainder हो जाएगा ठीक है यह आपका case है तो I hope आपको यह 11 वाला scene पूरा समझ में आ गया होगा ठीक है अच्छा अब देखो हम इससे आगे बढ़ते हैं 11 से अब हम यहाँ पर बात करते हैं 101 के ठीक है अब हम इससे कैसे check करेंगे कि कोई number इसका divisible मतलब इससे divisible है या नहीं है मालीज़े same number है 1,2,3,4,5 इस तरीके से number है अब हमें यह check करना है कि यह number जो है वो divisible है या नहीं है तो देखो इसका बहुत simple सा process है हम 11 में single digits को add करते थे यहाँ पर हम क्या करेंगे पहले pair बनाएंगे ठीक है हमारे pair बन गया है अच्छा अब इनके अंदर हम अब हम क्या करेंगे alternate pairs को add करेंगे जैसे इसको इससे add करेंगे अब इसके alternate pair हैं तो इसको यह चोड़ देंगे ठीक है फिर इनको add करेंगे तो 45 46 हो गया अब यह है 23 फिर इसको हम यहाँ से माइनस करेंगे ठीक है मैंस करेंगे यह आपको याद रखना है कि आपको जो और नमबर वारा जो पेर है उसको इस साइल लिखना है और इसको इस साइल लिखना है तब ही आपका positive remainder और negative remainder का concept आपके काम करेंगा ठीक है अगर 45 प्लस 146 माइनस 23 आपका अब देखो इसके बाद जो आएगा ठीक है इसके बाद जो आपका आएगा वो या तो 0 हो या फिर वो 101 का कोई multiple हो ठीक है तो तो वो जो यह वार नमबर है यह इसका divisible होगा इससे divisible होगा अधरवाइस वो इससे divisible नहीं होगा ठीक है फिर वही बात आएगी remainder की जैसे यहाँ पर आप कर रहे हो तो यहाँ पर आपका positive remainder बच रहा है थीक है positive remainder बच रहा है तो रिमेंटर जही होने वाला है ठीक है और अगर positive remainder नहीं बच रहा है कोई भी negative number आ रहा है तो आप उसको इसमें add कर दोगे जैसे कि minus 23 तो 101-23 ठीक है अच्छा कह यहां पर आपको नंबर आएगा 11 तो यह एट और यह वाला कुशन होगा अब इसमें 1001 अगर ऐसे आ जाए तो ठीक है तो अब हमने यह पर दो दो वो लिए थे डिजिट्स अब हमने आप तीन तीन वो लेंगे डिजिट्स पहले उनको यहां तक आप यहां तक आपको यह समझ में आ गया होगा ठीक है इसमें एक जीरॉ और लगा देंगे तो इधर भी एक ग आप उर बढ़ा देंगे ठीक है अच्छा अब देखिए अब देखो क्या करना है अब यह जो नंबर है न का इस वन जीरो जीरो वन ठीक है इसको अगर आप बहुत से देखो गए तो आपको पता चलेगा कि इसके इसके फैक्टर होते हैं 7 x 11 x 13 ठीक है यह इसके फैक्टर होते है अच्छा अब देखो 11 का तो हम divisibility already पढ़ चुके हैं 7 का और 13 का अभी तक हमने नहीं पढ़ा है तो देखो इनके divisibility कैसे होती है अब क्योंकि ये इनके factor है तो कोई भी number जो इससे divisible होगा तो इन तीनों से वो divisible जरूर होगा ये बात तो 100% तैय है तो इसमें तो कोई doubt आपको होना नहीं चाहिए क्योंकि ये इनके factor है तो जब वो number इससे divisible है तो ये तो इसके factor है तो इनसे तो divisible होगा ही होगा ठीक है ये तो आपका rule है mathematics का ठीक है अच्छा इसके बाद देखो suppose क्या बोलते हैं किदा गया हो जैसे देखो अब हमको इनके divisibility चेक करनी है तो हम कैसे करेंगे इनके divisibility चेक करनी है अगर आपका कोई number 1001 से छोटा है तो देखो हम उसको directly 713 से डिवाइड करके देख सकते हैं वो हमारे लिए ज़्यादा short पड़ेगा बजाए कि हम उसमें माइनस प्लस करते रहें और गूमते रहें ये उससे ज़्यादा मतलब छोटा पड़ेगा क्यों क्योंकि हम बच्पन से ये करते आ रहे हैं और 4 number में डिवाइड देने में हमें किसी single number से तो कोई problem नहीं होनी चाहिए महाँ पर हम तुरंट उसका remainder निकाल सकते हैं अब बात आती है जो इससे बड़े number होंगे महाँ पर क्या करना है तर देखो गाईस करना कुछ नहीं है इससे बड़े जो भी number है जैसे 1,2,3,4,5 करना क्या है वही हमको 3-3 के pair बनाने है फिर उनको add करना है एड करने के बाद फिर difference निकालना आपको आता है जो odd number पे जो है उनमे से आपको sum करना है और even number पे जो group हैं उनको sum करना है तो odd number के sum में से even number के sum को minus करना है और जो difference आएगा ठीक है यहां तक का process तो सब के लिए same है ठीक है अगर आपको चेक करना है कि इससे divisible है या नहीं है तो आप इससे divisibility उसकी check करोगे ठीक है अच्छा इससे तो वो divisible होगा है अगर इससे divisible हो गया है तो इन तीनों से divisible तो होगा ही होगा ठीक है लेकिन कुछ नमबर ऐसे भी होगे जो इससे तो divisible नहीं होगे बट इन तीनो से वो सकता है divisible हो ठीक है तो वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे जब specific इन तीनों में से किसी एक की divisibility check करेंगे तो उस difference को उसी नम्मर से divide करेंगे ठीक है अगर हम 7 से check कर रहे हैं तो 7 से divide करेंगे ठीक है वो difference अगर या तो 0 हो या फिर वो 7 जरूर होगा गाइस ठीक है यह इतना साई concept है इसका ठीक है अच्छा अभी इसके में पस प्रफेक्ट एक्जम्पल तो इसा नहीं है कि जो मैं आपको दिखा सकूँ कि यह 7 से कैसे divide होगा 11 से कैसे divide होगा ठीक है क्यों वो मैंने जानबुच के नहीं रखा है क्योंकि यहां तक तो मैं आपको सिफ अभी concept समझा रहा था इसका जो next वीडियो होगा ना उसमें गाईस टिपिकल कोश्यन इजी कोश्यन, moderate कोश्यन और जो tricky कोश्यन जो आते हैं जापले वो फरजाते हैं ठीक है वो सार उस तरीके के एक कोश्यन में सब आपको एक वीडियो बनाऊंगा बाकाईदा उसके अंदर जो next वीडियो होगा उसके बात करता हूँ उसके अंदर आपको मैं divisibility के सारे कोश् को add करते हो ठीक है 101 के लिए आप double digits को add करते हो odd place की को फिर even place की को फिर उनसे आप क्या करते हो उनका difference निकालते हो ठीक है फिर उसमें आप divide देते हो 101 का ठीक है अगर difference जो है 0 होता है या 101 का multiple होता है तो वो 101 से उसमें divide जाएगा otherwise नहीं जाएगा जो remainder बचेगा अगर positive है त तब मैं आपको chain करना से कहीं दिया है आपको change कर लेना है ठीक है 1001 से क्या करेंगे बस जो number addition होने वाले हैं उनका group जो है एक number और बड़ा हो जाएगा ठीक है इस तरीके से ये काम करता है next जो lecture होगा उसके अंदर हम सवाल देख लेंगे इसके ठीक है जो important सवाल है पहले हम एक दो कुशन easy देख लेंगे कि हमारी approach कैसी उने चीए approach कैसे बनाती है अपने को ठीक है जो approach चीख जाएंगे उसके बाद moderate कुशन देख लेंगे जो कि मतलो exams में आते हैं basically ठीक है और फिर हम hard कुशन देख लेंगे वो कुशन तबाते हैं जब आपको फसाना चाहता है ठी ठीक है यह हम discuss कर लेंगे उसके बाद एक दो कुशन हम ऐसे भी देख लेंगे जो अभी बाकी के exams में आ रहे हैं और आपके IBPS और SSC में भी आ सकते हैं chances है ठीक है तो वहाँ पे आपका सारा स्लेवर्स cover हो जाएगा उसके बाद आप जो है अपनी खुद की practice करिएगा ठीक ह यहां भी आपको सही लगे वहाँ पर आपको कोई ना कोई जवाब दे देगा या फिर मैं दे दूंगा ठीक है और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो गाइस प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए ठीक है और आप नहीं है तो आप चैनल को प्लीज बारे में ठीक है और नेक्स्ट टॉपिक क्या होना चाहिए इसके बारे में ठीक है गाइस आप आप कोई पसंद आया हो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाबाए फ़न टेक केर